नमस्कार दोस्तों 27 मई 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। कौन कौन सी न्यूज़ आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं? तो एक तो भाई हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब ने बोला है, जब वो अभी चेन्नई के दौरे पे गए तमिलनाडु में, कि भाई श्रीलंका में हम लोग लोगों को और डेमोक्रेसी को सपोर्ट करेंगे। फिर रेस्पिरेटरी डिजीज की वजह से 2020 में कितनी मौतें हुई उसके बारे में कुछ फिगर्स रिलीज किए गए हैं। सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम के द्वारा इसको देखेंगे। रशिया यूक्रेन के युद्ध में यूएस रशिया के अगेंस्ट जब मोबिलाइजेशन कर रहा है तो उसके साथ साथ चाइना के अगेंस्ट भी मोबिलाइजेशन करने की कोशिश कर रहा है, ऐसा एक व्यू पॉइंट दिया हुआ है, इसको देखेंगे। इंडिया जापान मिलकर श्रीलंका की मदद करेंगे, इस रिस्पेक्ट में यहाँ पे एक आर्टिकल है। इंडिया की जीडीपी को कितना नुकसान होगा लोगों की कमाई कम होने की वजह से और बच्चों की पढ़ाई कम होने की वजह से, इसके बारे में एक आर्टिकल है, इसको देखेंगे। और ऐप बेस्ड अटेंडेंस, MNREGA में लोगों को तनख्वाह देने के लिए एक ऐप के थ्रू उनकी अटेंडेंस लगवाई जा रही है, और ये सिस्टम क्यों इस समय पर उतना नहीं चल पा रहा है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो इतनी न्यूज है, देख लेते हैं आज का word of the day renegade. Renegade का मतलब क्या होता है? एक ऐसा इंडिविजुअल जो कि अपने पॉलिटिकल और रिलीजियस ग्रुप को छोड़ दे और दूसरे को ज्वाइन कर ले। जैसे फॉर एग्जांपल कभी-कभी देखो कि एक पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स जो एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को फॉलो करता है वो उसको छोड़कर किसी दूसरे पॉलिटिकल ग्रुप में चला जाता है जिसकी कोई दूसरी आइडियोलॉजी, तो उसको रेनिगेड बोला जाएगा। तो एक ग्रुप सोसाइटी को छोड़ देना, ओवरऑल किसी दूसरे ग्रुप में चले जाना जिसका अलग ओपिनियन हो, अलग सोच हो, अलग थॉट प्रोसेस हो, इसको आप बोलते हो रेनिगेड। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों चीजों का लिंक दिया हुआ है। इंस्टाग्राम से आपसे जुड़ने की कोशिश करता हूँ, आजकल मैसेज के जवाब भी दे रहा हूँ। Telegram Group पे आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। If possible for you friends, click the super thanks option and join button. नीचे लाइक बटन के बगल में आपको बटन मिल जाएंगे, अगर आप चाहें तो इनको दबा सकते हैं हेल्प करने के लिए। चलिए पहली news, India will support democracy stability in Sri Lanka, PM Modi. Narendra Modi ji ने बोला है कि हम श्रीलंका के लोगों के साथ खड़े हुए हैं। अभी वहां पे क्राइसिस चल रही तो वहां पे डेमोक्रेसी, स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक रिकवरी को हम सपोर्ट करेंगे। ये कब बोला? जब मोदी जी इस समय पे तमिलनाडु में है, चेन्नई में वो बहुत सारी स्कीमों के फाउंडेशन प्रोजेक्ट्स को ले डाउन कर रहे थे। इकतीस हजार करोड़ की इन्वेस्टमेंट उन्होंने तमिलनाडु में अनाउंस की है और इसी रिस्पेक्ट में तमिलनाडु में तमिल्स और श्रीलंका में जो तमिल वाला कॉज है उसके अंदर आप कह सकते हो एक हल्का सा सिंक्रोनाइजेशन है। तमिलनाडु के लोगों के लिए, श्रीलंका के लोगों के लिए हल्की फुल्की आप कह सकते हो एक सॉफ्ट फीलिंग है। तो इसीलिए श्रीलंका के कंटेक्स्ट में भी पीएम मोदी साहब ने बोला कि श्रीलंका मुश्किल समय में जा रहा है, हम उसके क्लोज फ्रेंड और नेबर हैं, जितना हो सकेगा फाइनेंशियल सपोर्ट, फ्यूल, मेडिसिन हमने पहुंचाने की कोशिश की है, आगे भी पहुंचाते रहेंगे। ओके, और पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी में हम श्रीलंका को सपोर्ट देने के लिए भी गुहार लगा रहे हैं। ये सब बातें यहाँ पे बोली गई हैं। पीएम मोदी वो पहले पीएम है जो जाफना विजिट किए थे। जाफना विजिट आप कह सकते हो कि श्रीलंका के नॉर्दर्न पार्ट में पड़ता है जाफना, वहां एक बहुत मेजर तमिल आबादी रहती है। सिविल वॉर के समय पे जाफना जैसी जगहें बहुत ज्यादा इफेक्टेड थी श्रीलंका के।
तो श्रीलंकन कॉज को लेकर तमिलनाडु में जाके भी पीएम मोदी जी ने कहा है और इन्वेस्टमेंट की बात तो देखिए करी है पीएम मोदी जी ने। फिर कुछ और कंट्रोवर्शियल इश्यूज भी उठे, जैसे कि तमिलनाडु के जो सीएम साहब हैं स्टालिन जी, इन्होंने मोदी जी से बोला कि देखिए कच्चा थीवू आइलैंड हमने दे दिया था श्रीलंका को, अब समय आ गया कि हम श्रीलंका से कच्चा थीवू आइलैंड वापस ले लें। तो इधर इंडिया है, इधर श्रीलंका है, बीच में कहीं कच्चा थीवू आइलैंड है। पहले ये इंडिया के पास हुआ करता था, नाइनटीन सेवेंटीज में हमने इसको हैंडओवर कर दिया श्रीलंका को। श्रीलंका की डिमांड थी कि ये आइलैंड हमें दे दिया जाए, हमने उनको दे दिया। अब ये देख के हम बहुत बड़ी गलती कर चुके हैं, अब हमें इस गलती का रियलाइजेशन हो रहा है, लेकिन अब अगर हम ये कच्चा थीवू आइलैंड वापस मांगेंगे तो बिल्कुल ही रोना पै जाना है, एकदम ही बवाल मच जाना है, पूरी इंटरनेशनली you know India को बैकफायर कर दिया जाएगा। देखिए जो जमीन आपने श्रीलंका को दे दी है, अब वापस मांगोगे तो श्रीलंका आसानी से देने वाला तो है नहीं। तो इसीलिए इस समय पे केंद्र की सरकार कच्चा थीवू आइलैंड को लेकर कोई भी स्टैंड नहीं ले रही है। हालाँकि प्रधानमंत्री मोदी जी ने तमिल भाषा की यहाँ पे काफी तारीफ की है। द्रविडियन भाषाओं में आप कह सकते हो तमिल का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस बताया है। भारत सरकार का बोलना है कि हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम तमिलनाडु के लैंग्वेज और कल्चर को पॉपुलराइज करें, और इसके लिए मोदी जी ने बोला है कि आपको याद होना चाहिए कि central institute of classical Tamil जो कि चेन्नई में इनॉग्रेट किया गया था, इसके लिए पूरी फंडिंग केंद्र की सरकार की तरफ से आई थी। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में भी इंडियन लैंग्वेजेस को प्रमोट करने की बात की जा रही है। फिर आपको पता होना चाहिए कि medical courses, technical courses, school की पढ़ाई, ये भी लोकल लैंग्वेजेस में हो सकती है। तो मोदी जी का बोलना है कि केंद्र की सरकार लोकल लैंग्वेजेस के डेवलपमेंट के लिए बहुत कुछ कर रही है, आगे भी करती रहेगी, कहीं से भी हिंदी का इंपोजिशन नहीं हो रहा है। हालाँकि स्टालिन साहब का यह बोलना है कि भाई हिंदी की तरह तमिल को भी एक ऑफिशियल लैंग्वेज बना लो। अभी केंद्र के कामों के लिए ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश है, अभी तमिल को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया जाएगा, ये देखिए थोड़ा अलग है, क्योंकि अगर आप तमिल को ऑफिशियल लैंग्वेज बना देते हो केंद्र में तो फिर तेलुगु को, मलयालम को, सबको बनाना पड़ जाएगा। तो let's see केंद्रीय सरकार यहाँ पे क्या बोलती। फिर नीट के मुद्दे को लेके स्टालिन साहब ने मोदी जी से बोला कि भाई नीट में जो एडमिशन है तमिलनाडु के स्टेट गवर्नमेंट के कॉलेज में, वो बारहवीं कक्षा के नंबर पे होने दो, नीट एग्जेम्प्ट कर दो तमिलनाडु के बच्चों को। अब इसके ऊपर मोदी जी ने अभी के लिए तो कुछ कहा नहीं है, let's see बाद में क्या निकल के आता है। कच्चा थीवू आइलैंड की लोकेशन देखें तो ये जो रेड रंग का डॉट दिख रहा है ये कच्चा थीवू आइलैंड है। देखिए तो रामेश्वरम के बहुत पास है ये, लेकिन अभी के लिए हमने इसको श्रीलंका को दे दिया है। पहले यहाँ पे फिशरमैन अपना नेट सुखाते थे। ब्रिटिश राज के समय पे श्रीलंका और इंडिया दोनों मिलके इसको मैनेज करते थे, लेकिन 1974 के एक एग्रीमेंट में ये आइलैंड हमने कच्चा थीवू श्रीलंका को दे दिया, जो कि हमारी एक बड़ी गलती थी। GS paper two government policies और एग्जीक्यूटिव में न्यूज आपको काम आएगी। अगली news, learning loss will dent India's GDP. Asian development का बोल, एशियन डेवलपमेंट बैंक का बोलना है कि जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है इंडिया की, इसको दो वजहों से बहुत नुकसान होगा। एक तो स्कूल बंद होने की वजह से, कॉलेज बंद होने की वजह से जो पढ़ाई कम हो पा रही है बच्चों की, इसकी वजह से नुकसान होगा। दूसरा अर्निंग की वजह से भी नुकसान होगा, जो लोग कम कमा पा रहे हैं उससे भी इंडिया को जीडीपी को नुकसान होगा। अब देखिए लोग कम कमा रहे हैं, इससे तो इंडिया की जीडीपी को नुकसान कम हो गई है, क्योंकि जब लोग कम करा रहे हैं तो वो कम खर्चा करेंगे। इकोनॉमी में कम खर्चा करेंगे तो इकोनॉमी में डिमांड कम होगी, बिजनेसेस कम चलेंगे। तो अगर आदमी कम कमा रहा है तो तो भाई एक देश की जीडीपी को नुकसान होता ही है। लर्निंग लॉस के रिस्पेक्ट में देख लेते हैं। कोविड 19 पैंडेमिक की वजह से दुनिया भर में जो स्कूल क्लोजर्स हुए हैं, one of the longest school closure India के अंदर हुआ है। तो अभी के लिए एक नया वर्किंग पेपर स्टैब्लिश किया गया एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा। इस पेपर का यह बोलना है कि 2023 में आप देखोगे इंडिया की इकोनॉमी को 10.5 बिलियन डॉलर का नुकसान होगा। किसकी वजह से? लर्निंग लॉस की वजह से। तो ये जो स्कूल वगैरह बंद हुए हैं ना, इसकी वजह से इंडिया की इकोनॉमी को 2023 में 10.5 बिलियन डॉलर का नुकसान होगा और ये नुकसान 2030 तक 99 बिलियन डॉलर पहुँच जाएगा। और जो हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट है वो तीन दशमलव एक नौ परसेंट घट जाएगी लर्निंग लॉस के चलते। ये बताया गया है इस रिपोर्ट में जिसका नाम है potential economic impact of COVID 19 related school closures. तो potential economic impact of COVID 19 related school closures report बताती है कि इंडिया की जीडीपी तीन दशमलव एक नौ प्रतिशत से गिर जाएगी 2030 तक। क्यों? क्योंकि हमने स्कूल बंद रखे हैं। ठीक है भाई। फिर देखिए 2030 तक यहाँ पे बताया जा रहा है कि ओवरऑल जो ग्लोबल जीडीपी है वो 10 परसेंट गिरेगी। लमसम आप कह सकते हो 943 बिलियन डॉलर। स्किल्ड लेबर की जो जॉब्स हैं वो एक परसेंट गिरेंगी, अनस्किल्ड लेबर की जो जॉब्स हैं वो दो परसेंट गिरेंगी। और ये जो 943 बिलियन डॉलर का जो ग्लोबल जीडीपी गिर रहा है ना, इसका लगभग निन्यानवे प्रतिशत तो इंडिया में गिर रहा है। मतलब ग्लोबल जीडीपी डिक्लाइन जो हो रहा है स्कूल क्लोजर के चलते और आप कह लो लोगों की कमाई कम होने के चलते, उसका 10 परसेंट तो केवल इंडिया में हो रहा है। ओके, फिर आप देखिए तो इंडिया में रूरल इलाकों में सेकेंडरी एजुकेशन बहुत हो रही थी, लोग प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन में एनरोल थे, जैसे ना तैसे करके हम लोग पैंडेमिक शुरू होने से पहले ये मैनेज कर पा रहे थे कि बच्चे स्कूल तक पहुँच पाए, पढ़ सकें। लेकिन उसके बाद पैंडेमिक आ गया, स्कूल वगैरह बंद हो गए। अब स्कूल बंद होने के बाद ऑनलाइन एजुकेशन और गाँव के इलाके में इंटरनेट की सुविधा उतनी अच्छी है नहीं, ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। अब लर्निंग और अर्निंग लॉसेस से होगा क्या? देखिए, पहले जो तबका वर्कर का स्किल्ड लेबर की कैटेगरी में पहुँचता, अब वो अनस्किल्ड लेबर की कैटेगरी में पहुँच जाएगा। और ये आपको बताने में कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि स्किल्ड लेबर वालों के जो एम्प्लॉयमेंट के चांसेस होते हैं वो ज्यादा अच्छे होते हैं, अनस्किल्ड वालों के उतने बढ़िया नहीं होते हैं। तो चूँकि अनस्किल्ड लेबर बढ़ेगा तो जो अभी के लिए तादाद है एशियन डेवलपमेंट पेपर के इंडेक्स के हिसाब से वो 408.4 मतलब 40 करोड़ चौरासी लाख लोग आप कह सकते हो इंडिया के अंदर अनस्किल्ड लेबर है, और लगभग 7 करोड़ 26 लाख लोग स्किल्ड लेबर है। तो मतलब स्किल्ड लेबर का नंबर अनस्किल्ड से बहुत ज़्यादा कम है और ये आगे आने वाले समय में और बिगड़ जाएगा, अनस्किल्ड लेबर ज़्यादा हो जाएँगे, स्किल्ड आपके कम हो जाएँगे। तो इंडिया की इकोनॉमी 2023 में गिरेगी चौंतीस परसेंट, दो हज़ार छब्बीस में एक दशमलव छत्तीस परसेंट, दो हज़ार तीस तक दो तीन दशमलव एक नौ परसेंट गिर जाएगी। और एब्सोल्यूट टर्म्स में अगर आप देखोगे तो मैंने बता दिया लगभग निन्यानवे बिलियन डॉलर्स हमारी इकोनॉमी 2030 तक कम हो जाएगी। वहीं पे ग्लोबल जीडीपी की अगर आप बात करो तो ग्लोबल जीडीपी 2024 तक पॉइंट एक नौ परसेंट, दो हज़ार अट्ठाईस तक पॉइंट चौंतीस परसेंट और 2030 तक एक दशमलव एक एक परसेंट गिरेगी। किसकी वजह से? स्कूल क्लोजर से अफेक्ट होने की वजह से। ठीक है भाई। फिर आगे देखा जाए इंडिया में जो प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल एनरोलमेंट है वो है लोग लगभग दो सौ पचपन पॉइंट चौहत्तर मिलियन, पचपन पच्चीस करोड़ सत्तावन लाख। टर्शरी एजुकेशन में जो नंबर ऑफ़ चिल्ड्रन है वो है thirty six point three three nine million, मतलब सेकेंडरी प्राइमरी के ऊपर चले जाओ, हायर एजुकेशन में चले जाओ तो वो हो गई टर्शरी एजुकेशन। तो टर्शरी एजुकेशन में दुनिया में दूसरे नंबर में सबसे ज्यादा एनरोल्ड बच्चे इंडिया के अंदर, नंबर वन पे कहां पे है आपके? चाइना में है। तो भैया हमें एजुकेशन में और स्किल्स में ज्यादा पैसा खत्म करने की जरूरत है। ये जो पैंडेमिक की वजह से स्कूल क्लोजर हुआ है, जिसको मेकअप करने की जरूरत है, लॉस्ट अपॉर्चुनिटी को हटाने की जरूरत है, poor rural socially disadvantage groups तक अपॉर्चुनिटी पहुँचाने की जरूरत है, खासकर रूरल इलाकों, और जो यूथ आउट ऑफ स्कूल है उनको ट्रेनिंग वगैरह देने की जरूरत है, तब जाके हो सकता है कि ये जो लॉस होने वाला है इसको हम कुछ हद तक कंपनसेट कर सकें। GS paper two issues related to education में न्यूज काम आएगी। अगली न्यूज है रेस्पिरेटरी कॉजेस की वजह से ज्यादा डेथ हुई है। जो पहला साल था कोविड नाइनटीन का, 2020 की जो रिपोर्ट आई है medical certification of the cause of death, इसको कंपाइल किया रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ने। इसने बोला कि 2020 में अगर आप देखो तो one lakh eighty one thousand one hundred and sixty deaths हुई है रेस्पिरेटरी डिजीजेस की वजह से। तो रेस्पिरेटरी डिजीज होती है ना, निमोनिया, एस्थमा, ब्रोंकाइटिस, इसकी वजह से एक लाख इक्यासी हजार एक सौ साठ डेथ्स हुई है कब? 2020 में। ये नंबर 92,289 था कब? 2010 में। अभी आपको दिखाता हूं, ये देखिए 2010 में रेस्पिरेटरी डिजीज की वजह से 92,289 डेथ्स हुई थी। 2020 में एक लाख इक्यासी हजार एक सौ साठ। 2019 में कितनी थी? एक लाख बावन हजार तीन सौ ग्यारह। इस डाटा को इस कंटेक्स्ट में देखा जा रहा है कि 2020 में शुरू हुआ आपका कोरोना, तो 2019 में एक लाख बावन हजार रेस्पिरेटरी डेथ्स, 2020 में एक लाख इक्यासी हजार। मैं आपको एक बात बता दूं, ये one lakh eighty one thousand one sixty deaths Covid वाली नहीं है, कोविड वाली डेथ अलग है। कोविड के रिस्पेक्ट में बात की जाए तो लगभग एक लाख साठ हजार छह सौ अट्ठारह डेथ्स हुई है कोविड की वजह से 2020 में, और रेस्पिरेटरी डिजीज की वजह से कितनी हुई? एक लाख इक्यासी हजार एक सौ साठ। ठीक है, तो ये जो रिपोर्ट है deaths reported under codes for special purposes, इसके अंदर ये डाटा यहाँ पे रिलीज किया गया है। अगर ओवरऑल 2020 की डेथ्स देखा जाए तो वो निकल के आती है इक्यासी दशमलव दो लाख, 81.2 lakh total number of deaths हुई हैं। अगर बिल्कुल ही अगर आप प्रिसाइज फिगर देखो तो ये लगभग है आपका 81 lakh fifteen thousand eight hundred and eighty two तो इसको 81.2 लाख अप्रोक्सीमेटली कहा जा रहा है। अब ये सारा डाटा यहाँ पे रजिस्ट्रार जनरल ऑफ़ इंडिया क्यों रिलीज़ कर रहे हैं? क्योंकि इस समय पे इंडिया प्रेशर में है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की जो रिपोर्ट आई थी एक्सेस मॉर्टेलिटी रेट को लेके, इसने बोला कि 2020 और 21 में इंडिया में एक्सेस मॉर्टेलिटी थी सैंतालीस दशमलव चार लाख, हमने रिपोर्ट की थी चार दशमलव आठ लाख, मतलब हमारी रिपोर्टेड फिगर्स का दस गुना बता रहा है WHO. मतलब WHO के हिसाब से अगर 2020-21 में पैंडेमिक नहीं आया होता तो 48 लाख डेथ्स ज़्यादा होती, जबकि इंडिया की तरफ़ से फिगर कितना आ रहा है चार दशमलव आठ लाख। ओके, तो ये ओवरऑल एक डिस्टर्बिंग फिगर है इंडिया के लिए। भारत सरकार जो भी रिपोर्ट निकल के आई है WHO की, तो इसको पूरी तरीके से रिजेक्ट कर रही है, बोल रही है मेथोडोलॉजी यहाँ पे बिल्कुल गलत है। सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का जब डाटा हमने रिलीज किया तो 2020 में 2019 के कंपैरिजन में 4.75 लाख एक्सेस डेथ्स बताई जा रही हैं। अभी 2021 का proper data civil registration system की तरफ़ से रिलीज़ हुआ नहीं है। भारत सरकार उसको प्रॉपर तरीके से पेरूज करने के बाद ही रिलीज़ कराएगी, क्योंकि इंटरनेशनल कम्युनिटी उस डाटा को देख रही होगी। फिर जो medical cause of certification of death, जो एमसीसीडी रिपोर्ट आई है, इसने बोला कि भाई जो लोग 70 साल से ज़्यादा के हैं वो सबसे ज़्यादा अफेक्टेड रहे हैं रेस्पिरेटरी डिज़ीज़ की वजह से। 70 साल से ज़्यादा के लोगों की सैंतालीस हज़ार दो सौ बानवे लोगों की डेथ हुई है। 55 से चौसठ साल के लोगों में तेईस दशमलव नौ परसेंट डेथ हुई है। पैंसठ से उनहत्तर में आप कह लीजिए चौदह दशमलव पांच परसेंट मौतें हुई है। पैंतालीस साल से ज़्यादा का जो एज ग्रुप है वहाँ पे रेस्पिरेटरी डेथ सबसे ज़्यादा है, लगभग 82.7 परसेंट। ठीक है भाई, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। फिर क्या बताया जा रहा है, इक्यासी लाख पंद्रह हज़ार जो डेथ्स हुई है इंडिया के अंदर सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम ट्वेंटी के डाटा के हिसाब से, उसमें से अट्ठारह लाख ग्यारह हज़ार मेडिकली सर्टिफाइड डेथ है। जब मेडिकली सर्टिफाइड डेथ होती ना, डॉक्टर प्रॉपर एक सर्टिफिकेट इशू करता है तो उसमें लिखता है कॉज ऑफ़ डेथ, क्यों मरा वो इंसान। तो इक्यासी लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ बयासी डेथ्स में से अट्ठारह लाख ग्यारह हज़ार छह सौ अट्ठासी मेडिकली सर्टिफाइड डेथ्स हैं, ये बताया जा रहा है। अंग्रेज़ी में फिगर बोल रहा हूँ तो eighty one lakh fifteen thousand eight eighty two total number of deaths, जिसमें से मेडिकली सर्टिफाइड डेथ्स है eighteen lakh eleven thousand six sixty eight. मतलब इन एटीन लाख डेथ्स के लिए बताया गया है कि हाँ भाई किस वजह से पर्टिकुलर मौत हुई। फिर भाई सर्टेन इन्फेक्शियस और पैरासिटिक डिजीजेस की वजह से कितनी मौतें हुई तो ये भी बताया गया। जैसे फॉर एग्जांपल सेप्टिसेमिया, सेप्टिसेमिया क्या होता है कि आपका ब्लड इन्फेक्ट हो गया। जैसे अक्सर कर आपने सुना होगा कि जब अनसेफ अबॉर्शन होता है तो जो औरत होती है उसके ब्लड में इन्फेक्शन हो जाता है, उसको आप सेप्सिस बोलते हो, तो सब ब्लड इन्फेक्ट हो जाता है और ब्लड इन्फेक्शन की वजह से मृत्यु हो जाती है, तो इसको आप बोलते हो इन्फेक्शियस डिजीज सेप्टिसेमिया। फिर ट्यूबरक्लोसिस हो गया, तो इनकी वजह से आप कह सकते हो सेप्टिसेमिया और ट्यूबरक्लोसिस की वजह से 7.1 percent totally medically certified death हुई है। सेप्टिसेमिया की वजह से 62,759 डेथ्स, ट्यूबरक्लोसिस की वजह से 29,421 डेथ्स। ओके भाई, तो ये ओवरऑल डाटा यहाँ पे निकल के आ रहा है। पुलमनरी और हार्ट डिजीज की वजह से 32 परसेंट डेथ हुई है, लगभग पांच लाख अस्सी हजार।
तो ये हमको यहाँ पे काफी कुछ देखिए जानने को मिल रहा है दोस्तों। I hope कुछ ना कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट डाटा मिला हो, इस स्टैटिस्टिक्स को एग्जाम में कोट कर सकते हो। फिर app based attendance hits rural job scheme workers. देखिए भारत सरकार ने यहाँ पे एक नियम कानून निकाल दिया नया। इस नियम कानून को पायलट बेसिस पे इंप्लीमेंट किया गया था 21 मई 2021 को, लेकिन इस साल 16 मई से इसको कर दिया गया है कम, ये कंपलसरी। क्या है भाई ये नियम? नियम यहाँ पे ये बोलता है कि भाई MNREGA में जो वर्कर्स हैं उनकी टाइम स्पैन, टाइम स्टैम्प्ड और जियो टैग्ड फोटो हमको चाहिए। इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि MNREGA की साइट पे वर्कर्स काम करने जाते हैं, अब वो वर्कर सच में काम करने आए या नहीं आए। देखिए MNREGA में काफी करप्शन बताया जाता है, और वो करप्शन क्यों बताया जाता है? वो करप्शन इसलिए बताया जाता है कि भाई वर्कर्स काम करने आए या नहीं आए इसको आप वेरीफाई नहीं करवा पाए। कभी-कभी जो करप्ट मिडिलमैन होते हैं वो क्या करते हैं कि फर्जी अटेंडेंस लगा देते हैं वर्कर्स की और उनके बिहाफ पे पैसा ले लेते हैं। हालांकि काम मुश्किल है बट ऑर्गेनाइज तरीके से होता है। तो यहाँ पे यूनियन मिनिस्ट्री ने क्या बोला कि भाई देखिए मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने कि दो टाइम स्टैम्प्ड और जियो टैग्ड फोटो वर्कर्स की डेली के बेसिस पे आपको ऐप पे अपलोड करनी पड़ेगी। मतलब या तो जो वर्कर आ रहा है उनके पास फोन हो, या फिर जो वहां पर सुपरवाइजर हो, मैनेजर हो, उसके पास फोन हो, और वो क्या करेगा, इन वर्कर्स की फोटो खींचेगा और MNREGA वाली ऐप पे अपलोड कर देगा। ठीक है ना, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट वाली ऐप पे। अब इसमें एक प्रॉब्लम है, ऐप पे अगर आप अपलोड करोगे तो पेमेंट रिलीज होगी, लेकिन रूरल इलाकों में इतनी अच्छी फोन की कनेक्टिविटी नहीं है, टेक्निकल सपोर्ट ना के बराबर है। अगर ऐप क्रैश हो रही है तो आप यहां पे क्या करोगे? तो क्या था, दो तरीके काम होते हैं MNREGA के अंदर, एक होता है टास्क बेस्ड, एक होता है टाइम बाउंड। टाइम बाउंड मतलब कि इतने समय तक के लिए काम करना है, तो टाइम बाउंड वाले में सुबह 11 बजे एक फोटो भेजनी, दोपहर में 2 बजे एक फोटो भेजनी। टास्क बेस्ड में क्या था कि इतना काम दिया ये खत्म करना है, तो अगर आपने काम को 2 बजे भी खत्म कर दिया उसके बाद भी आपको शाम को 4-5 बजे तक रुकना पड़ेगा और अपनी फोटो भेजनी पड़ेगी टाइम स्पैम, तभी आपको पैसा मिलेगा। तो इस पर्टिकुलर मूव से तीन ग्रुप्स को सबसे ज्यादा नुकसान हो रहा है, एक वुमेन एम्प्लॉयज को, सुपरवाइजर्स को, वर्कमेट्स को। देखिए वुमेन एम्प्लॉयज को इसलिए नुकसान हो रहा है, सो रूरल इलाकों में बहुत टैबू होता है। ये वुमेन पहुंची खेतों में काम करने के लिए या जहां पे भी, वहां पे सुपरवाइजर खड़ा होकर इनकी फोटो खींच रहा है। आपको लगता है वुमेन के घर वालों को ये बात पसंद आएगी? वैसे ही गांव के इलाकों में इतना सोशल टैबू है, पंचायत जैसे सीरियल में आपको देखने को मिलता होगा। तो एक तो इस वजह से वुमेन को काम करने नहीं भेजेंगे उनके घर वाले। दूसरा, वुमेन के पास खुद का फोन होता तो भी बात होती, उनके पास खुद का भी फोन नहीं है। सुपरवाइजर्स के साथ प्रॉब्लम क्या है कि इनको इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं मिल पा रही है, प्रॉपर तरीके से फोन के पैसे नहीं मिल पा रहे। फोन तो उनके पर्सनल पैसों से खरीदा हुआ है ना, फोन तो ना सरकार के लिए दिया है, तो अपने पर्सनल फोन को ऑफिशियल चीज के लिए इस्तेमाल करोगे, ज्यादा फोटो खींचोगे मेमोरी खत्म हो जाएगी, इंटरनेट के पैसे लगते हैं। तो ये सब बातें कहीं ना कहीं सुपरवाइजर्स और वर्कमेट को परेशान कर रही हैं।
तो इसीलिए यहाँ पे इस पर्टिकुलर स्टेप को कि फ़ोटो डालो MNREGA के अंदर ऐप पे इसे क्रिटिसाइज किया जा रहा है। MNREGA की बात की जाए तो नेशनल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट 2005 में पास हुआ था। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और सोशल सिक्योरिटी के लिए demand driven wage employment scheme है मिनिस्ट्री ऑफ़ रूरल डेवलपमेंट की। मतलब आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, डिमांड के हिसाब से आपको इस MNREGA स्कीम के अंदर काम दिया जाएगा। सौ दिन का गारंटीड एम्प्लॉयमेंट आपको मिलेगा। उन इलाकों में MNREGA की स्कीम अवेलेबल नहीं है जहाँ पे सौ प्रतिशत अर्बन पॉपुलेशन है। और सौ दिन के अलावा उन लोगों को जो कि ड्रॉट या नेचुरल कैलेमिटी अफेक्टेड एरियाज़ में आते हैं, उनको पचास दिन का एक्स्ट्रा लेबर भी यहाँ पे मिल सकता है। ठीक है भाई, जीएस पेपर टू में न्यूज़ आपको काम आएगी। फिर एक छोटी सी न्यूज़ है, हालाँकि बहुत सिग्निफिकेंट नहीं है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने बोला है कि इस यूक्रेन वॉर में रशिया के तो थ्रेट है ही, बट चाइना एक बड़ा थ्रेट है। एक तीन पिलर अप्रोच बनाएगा यूएसए, ऐसा बोला है US secretary of state Antony Blinken ने, बीजिंग के साथ कंपीट करने के लिए 21वीं शताब्दी में इकोनॉमिक और मिलिट्री बैलेंस बनाने के लिए। रशिया से ज़्यादा खतरनाक आप कह लो थ्रेट इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए चाइना है, ऐसा यहाँ पे यूएस का बोलना है। चाइना के इंटेंशंस और एम्बिशंस क्लियर हैं, ये पूरी दुनिया को कॉलोनाइज करना चाहते हैं, इसलिए हम इसको पीछे ढकेलेंगे। ताइवान के रिस्पेक्ट में यहाँ ब्लिंकन साहब ने क्या बोला कि हम वन चाइना पॉलिसी को मानते हैं, लेकिन बैक एंड से हम चाइना के साथ, ये ताइवान के साथ रिश्ते अच्छे रखेंगे, ताइवान को वेपन्स भी बेचेंगे। तो ये सब बातें यहाँ पे ओवरऑल बताई जा रही है। मतलब चाइना को काउंटर करने के लिए एक स्टेटमेंट देते नज़र आ रहे हैं यहाँ पे कौन, एंटोनी ब्लिंकन साहब और यूएस के और ऑफिशियल्स। चाइना अपने एंड पे अपना काम चालू है। जैसे फॉर एग्जांपल चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी ने एक आठ नेशन का टूर शुरू किया पैसिफिक आइलैंड का, जिसमें सबसे पहले वो जाएँगे सोलोमन आइलैंड। सोलोमन आइलैंड के साथ अभी एक सिक्योरिटी कॉपरेशन पैक्ट साइन किया है। किसने? चाइना ने। डर लग रहा है ऑस्ट्रेलिया, यूएस जैसी कंट्रीज़ को कि चाइना अपने मिलिट्री प्रेजेंस को पैसिफिक रीजन में बढ़ा रहा है। तो ओवरऑल एक ब्रॉड कॉलिशन बनाने की कोशिश कर रहा है यूएसए चाइना के। जीएस पेपर टू आईआर में न्यूज़ आपको काम आएगी। और फिर इंडिया जापान ने बोला कि हम मिलकर श्रीलंका को क्राइसिस में मदद करेंगे। अभी रिसेंटली टोक्यो में जो मीटिंग हुई थी प्रधानमंत्री मोदी जी और फ्यूमियो किशिदा जो कि जापान के लीडर हैं, इनकी ये क्वाड समिट के साइडलाइन से मीटिंग हुई थी 24 मई को। यहाँ पे क्लोज कोऑपरेशन की बात की, free and open Indo Pacific की बात की। तो इंडिया ने तो ओपनली श्रीलंका का यहाँ पे नाम नहीं लिया, लेकिन जापान की मिनिस्ट्री ऑफ़ फॉरेन अफेयर्स ने बोला कि हमने श्रीलंका के ऊपर डिस्कशन किया है, श्रीलंका की जो इकोनॉमिक क्राइसिस है उसके बारे में बातचीत की है, ह्यूमैनिटेरियन सिचुएशन के बारे में बात की है, इसको हम सुधारने की कोशिश करेंगे। फिर इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के बारे में भी पॉजिटिवली बोला यहाँ पे किसने, जापान ने। तो मोदी जी और फ्यूमियो किशिदा ने मिलकर रीजनल और ग्लोबल डेवलपमेंट से बातचीत की, इंडो पैसिफिक में रिस्पेक्टिव अप्रोचेस की बात की, फ्री ओपन और इंक्लूसिव इंडो पैसिफिक बनाने की बात की, ये सब बातें यहाँ पे करी जा रही है। जापान के बारे में बोला जाता है कि Japan is one of the top donors. Japan ने बहुत हद तक श्रीलंका को मदद दी, हालाँकि जो भी श्रीलंका के पास मदद जाती है, दो कंट्रीज़ बहुत लाइमलाइट में रहती है, एक इंडिया चाइना, चूँकि बिल्कुल बगल में। बट हालाँकि जापान की तरफ़ से भी श्रीलंका के पास खासी मदद गई है, इसके बावजूद कि बहुत सारे जापानीज प्रोजेक्ट को श्रीलंका रिजेक्ट कर चुका है। जैसे कि अगर आप देखो तो डेढ़ बिलियन डॉलर का Japanese funded light rail project, इसको श्रीलंका ने रिजेक्ट कर दिया था। फिर जो ट्राइलेटरल प्रोजेक्ट था जिसमें जापान इंडिया श्रीलंका इन्वॉल्व थे, कोलंबो पोर्ट पे एक कंटेनर टर्मिनल को बनाने का, उससे जापान और इंडिया को इजेक्ट कर दिया था श्रीलंका ने। तो कुल मिला के अगर आप देखो तो बहुत हद तक श्रीलंका पास्ट में इंडिया और जापान के इकोनॉमिक एफर्ट्स को पुश बैक कर चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी जापान श्रीलंका की मदद कर रहा है और इंडिया श्रीलंका की मदद कर रहा है। और हम कोशिश कर रहे हैं कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के थ्रू भी श्रीलंका के पास जल्दी जल्दी बातचीत हो जाए, जल्दी से जल्दी आईएमएफ के साथ एक एग्रीमेंट हो जाए, ग्राउंड लेवल पे चीजें थोड़ी सुधरे। आईआरजीएस पेपर टू में न्यूज आपको काम आई। So thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा दोस्तों, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा। दोनों ही चीजों का लिंक नीचे आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। और फ्रेंड्स एक और ऑप्शन एक्टिव हो गया चैनल पे जो कि है सुपर thanks. अगर आप चाहें तो सुपर thanks दबा के भी मदद कर सकते हैं। दोनों ही आपको ऑप्शंस लाइक बटन के बगल में नजर आएंगे। Thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोग वीडियो को शेयर करेगा। Have a great day.